फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम Digital Positioner के बारे में डिस्कस करेंगे कि Digital Positioner कैसे वर्क करता है और इसमें किस प्रकार से इसकी कंट्रोल वायरिंग की जाती है और इसकी क्या एप्लीकेशन होती है। खासतौर से इसको Digital Positioner इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे फोर टू ट्वेंटी वोल्टेज की जब हम सप्लाई देते हैं तो ये उसको डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है और इसके अकॉर्डिंग ये हाईली एक्यूरेसी के साथ ऑपरेट किया जाता है। नॉर्मली आपने देखा होगा कि हम एनालॉग positioner यूज़ करते हैं जिसमें फोर टू ट्वेंटी मिलियन की सिग्नल देते हैं, जिसके प्रोपोर्शनली वो ऑन ऑफ होता है, जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं। और इसके कंपेयर में अगर हम Digital Positioner यूज़ करते हैं तो उसमें भी हम फोर टू ट्वेंटी मिलियम्स का सिग्नल देते हैं, लेकिन इसमें जो आउटपुट जनरेट होता है वो उसको डिजिटल में कन्वर्ट कर देता है, यानी डिकोड कर देता है। और उसके अकॉर्डिंग इसके अंदर जो वॉल लगे होते हैं वो डिजिटली ऑपरेट होते हैं, जो उसको ऑन और ऑफ करते हैं। चलिए अब हम इसकी सबसे पहले कंट्रोल वायरिंग को समझ लेते हैं कि इस कंट्रोल वायरिंग कैसे होती है। ये इसका कंट्रोल वायरिंग है और ये इसका कंट्रोल कार्ड है जो कि जिसमें की वायरिंग की गई है। यहाँ पे सेवन और एट नंबर पे फोर टू ट्वेंटी मिलियन सिग्नल का कनेक्शन होगा और इसके अलावा इसमें ट्वेंटी फोर वोल्ट की पावर सप्लाई है जिसका हम इसमें कनेक्शन, क्योंकि ये फोर वायर का कनेक्शन है इसलिए इसमें सेपरेट ट्वेंटी फोर वोल्ट की सप्लाई जाती है। और इसके अलावा यहाँ कैलिब्रेटर से हम इसको फोर टू ट्वेंटी मिलियन सोर्स की सप्लाई देंगे जिससे कि हम इसको ऑपरेट कर सकते हैं। बेसिकली ये फोर टू ट्वेंटी मिलियन की सप्लाई पीएलसी से हम इसको कमांड देने के लिए करते हैं। जैसे कि आपने देख लिया है, सिग्नल का कमांड दी, दूसरा ट्वेंटी फोर वोल्ट की सप्लाई दी गई है दूसरी तरफ से। इस पोजीशन में दो बटन दिए होते हैं जिससे हम इसको ऑटो या manual मोड पे सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसा कि यहाँ रेड और ग्रीन कलर की लाइट जल रही है और इन दोनों को अगर हम साइमल्टेनियसली दबा कर रखते हैं तो ये ऑटो से manual या manual से ऑटो में हो जाता है। अभी ऑटो मोड में क्योंकि इसमें एक ग्रीन एलईडी जल रही है और ये इसको ऑटो मोड पे कन्वर्ट कर दिया है। अगर हम दोबारा इसको दोनों बटन को दबाएंगे तो ये manual मोड पे चल जाएगा। अगर हम इसको manual मोड पे करेंगे तो ऐसी कंडीशन इन और आउट बटन से इसको ओपन और क्लोज कर सकते हैं। ये इसके अंदर रिबन लगा हुआ जिससे इसे positioner बताता है और बॉल की पोजीशन। इसके अलावा इसके अंदर दो वॉल लगे हुए हैं जो कि डिजिटल सिग्नल के द्वारा ऑन और ऑफ होते हैं, जो 24 वोल्ट से ऑपरेट होते हैं। और ये इसका पूरा फंक्शन बता दिया है। अगर हम, क्योंकि नॉर्मल एनालॉग में आई टू पी कन्वर्टर का यूज़ किया जाता है, यहाँ पे डायरेक्ट इस कार्ड का यूज़ करके हम इसको डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं। ये रेड एलईडी है जो कि आउटपुट जनरेट करते हैं और दूसरी तरफ ग्रीन एलईडी है जो कि हम इसमें इन और आउट को बटन का यूज़ करके इसको ओपन और क्लोज कर सकते हैं। जैसा कि अभी हमने इसको बटन दबा रहे हैं तो ये ओपन हो रहा है और दूसरा इन का बटन दबाएंगे तो ये क्लोज होगा। इसमें आप अपने ओपन और क्लोज आप अपने एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। हाँ, तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक्स को लेके और हम जानेंगे इसके अलावा भी बहुत सी नॉलेजेबल बातें अपने इस चैनल में। तो दोस्तों बने रहिए Sudhir technical के साथ।